हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सबके। आज आप स्टार्ट कर रहे हैं TDS and TCS. TDS full form होता है इसका tax deducted at source, whereas TCS का मतलब क्या है, tax collected at source. क्या मतलब है इन दोनों का, TDS और TCS का? TDS tax deducted at source, इसका मतलब यह है कि जहां इनकम ओरिजिनेट होती है, जो इनकम का सोर्स है वहीं पे टैक्स को काट लिया जाए। सरकार हमसे कहती है कि जब भी आप किसी को इनकम देते हो, जब भी आप किसी को कोई ऐसी पेमेंट कर रहे हो जो पाने वाले के लिए इनकम है, तो आप उसका टैक्स काट के हमें जमा कर दो। फिर से सुनिएगा, वो सरकार कैसे कह रही है, राज अग्रवाल तुम बहुत सारी पेमेंट कर रहे हो जो पाने वाले के लिए इनकम है। मैंने कहा हाँ, जैसे कि मैं सैलरी की पेमेंट कर रहा हूं तो पाने वाले के लिए इनकम है, मैं इंटरेस्ट की पेमेंट कर रहा हूं पाने वाले के लिए इनकम है, मैं किराए की पेमेंट करता हूं वो पाने वाले के लिए इनकम है। सरकार हमसे कहती है कि इन सभी पेमेंट पे आप टैक्स काट के ही उसे पेमेंट किया करिए और टैक्स हमें जमा कर दीजिए और उसे रसीद पकड़ा दीजिए। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर किराया देता हूं 5 लाख रुपए का, तो सरकार मुझसे क्या कह रही है, कह रही है 5 लाख रुपया पूरा ना दो उसे, तुम उस 5 लाख में से 10% 50,000 रुपया का टैक्स काट लो, TDS काट लो, उसे 4,50,000 रुपया दो और 50,000 रुपया का टैक्स हमें जमा करके उसको रसीद पकड़ा दो। ध्यान दीजिएगा, जब मैंने आपका TDS काट के जमा कर दिया सरकार को, तो ये इक्विवेलेंट टू एडवांस टैक्स है आपके लिए। आप जब अपनी रिटर्न फाइल करेंगे तो उसमें जो आपका टैक्स पेबल आएगा आप उसमें से डिडक्ट करेंगे TDS को भी और एडवांस टैक्सेस को भी, और घटाने के बाद जो आएगा बस उतना ही टैक्स पे करना है। यानी आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी होती है उसमें से आपका जो TDS कटा हुआ है वो एडजस्ट हो जाएगा। ऐसे समझ लीजिए कि आपका टैक्स मैंने जमा कर दिया और आपको जमा करके उसकी रसीद पकड़ा दी। I hope you are getting the point. What is TDS? जहां पे इनकम ओरिजिनेट हो रही है, ठीक है, जो इनकम देने वाला बंदा है, इनकम देते समय ही क्या करेगा, उस पे से टैक्स काट के सरकार को जमा कर देगा। लेकिन मैंने एक बात कही जो आपने पता नहीं ध्यान दी कि नहीं, कि जब भी मैं कोई ऐसी पेमेंट कर रहा हूं जो पाने वाले के लिए इनकम है, TDS तभी काटना है। अगर मान लीजिए मैं कोई ऐसी पेमेंट कर रहा हूं जो पाने वाले के लिए इनकम नहीं है, रेवेन्यू है, तो TDS वहां नहीं काटना है, राइट। हालांकि अब देखेंगे सरकार ने वहां पे भी थोड़ा सा TDS लेने की कोशिश की है, just to bring that transaction on record, लेकिन अभी नहीं ये सारी बात करेंगे, इतनी डिटेल में बात नहीं करेंगे, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो जाएंगे। अभी सिर्फ इतनी बात करते हैं कि जब भी हम मैं एक ऐसी पेमेंट कर रहा हूं जो पाने वाले के लिए इनकम है, तो सरकार कहती है उसका टैक्स काट लो, काट के जमा कर दो। Now what is this TCS? TCS का मतलब होता है tax collected at source.
जब भी हम किसी को इनकम नहीं, इनकम कमाने का जरिया दे रहे हैं, जब भी हम किसी को इनकम कमाने का जरिया दे रहे हैं, तो सरकार कहती है जब आप जरिया इनकम कमाने का किसी को दे रहे होगे तो कुछ पैसा लेते होगे उससे, तो जो पैसा ले रहे हो उस पर एक टैक्स कलेक्ट करके ले लो, tcs, और वो हमको जमा कर दो। दोनों में अंतर सुनिएगा ध्यान से। tds क्या है? मैं आपको एक पेमेंट कर रहा हूं, उस पेमेंट में से टैक्स काटा और सरकार को दे दिया। जैसे आपको देना था 100 रुपया, उसमें से 10 रुपए काटा और सरकार को दे दिया और आपको 90 रुपया दिया, ये हो गया tds. TCS क्या है? मैंने आपको कुछ इनकम कमाने का जरिया दिया, मैंने कुछ ऐसा दिया जिससे अब आप कमाओगे, राइट। तो मैंने आपसे पैसा लिया 100 रुपया, तो सरकार कह रही है 100 रुपया मत लो, प्लस उस पर कुछ और भी लो, tcs. मैंने उस 100 रुपए पे 2 रुपया और आपसे कलेक्ट कर लिया, जो भी रेट है, राइट। 100 रुपया पे 2 रुपया, 1 रुपया, 5 रुपया, व्हाटएवर, वो और कलेक्ट कर लिया और वो सरकार को दे दिया। तो tds क्या होता है? वो टैक्स होता है जो हम काट के सरकार को जमा करते हैं। TCS क्या होता है? एक एडिशनल पेमेंट होती है जो हम आपसे लेते हैं, एक एडिशनल अमाउंट ऑफ टैक्स होता है जो हम आपसे लेते हैं और फिर सरकार को जमा कर देते हैं। अब आप कहेंगे सर इनकम कमाने का जरिया दे रहे हैं, इस बात को एग्जांपल से समझाइए। मैं अल्कोहल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हूं, ठीक है, और आप हो दारू का ठेका चलाने वाले। बहुत सारी जगह पे बिजनेसमैन से गवर्नमेंट को ऐसा लगता है कि ये धंधा जो है ना माफियाज कर रहे हैं और यहां पे टैक्स कलेक्ट करना बहुत दिक्कत की बात है। गवर्नमेंट को लगता है कि ये जो बिजनेस होते हैं ना, इनमें जनरली माफियाज ज्यादा लगे हुए हैं और ये सब इनकम टैक्स वगैरह पे नहीं करेंगे। तो गवर्नमेंट ऐसी जगह पे ही tcs लेने की कोशिश करती है। ध्यान दीजिएगा, मेरा ये स्ट्रिक्ट लाइन ऑफ स्टेटमेंट नहीं है, एकदम करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है कि मैंने बोल दिया कि गवर्नमेंट इसलिए ऐसा कर रही है। देखिए, मेरा ऑब्जेक्टिव होता है कि आपके दिमाग में बैठा सकूं कि जनरली ये किस लिए ऐसा हो रहा है, राइट। मेरा ये भी कहने का मतलब नहीं है कि जितने दारू के ठेके हैं वो माफिया ही चला रहे हैं, अच्छे अच्छे बिजनेसमैन भी ये धंधा करते हैं। लेकिन कोई भी चीज जब लॉ बनता है तो उसके पीछे कोई एक बेसिक रीजन जरूर होता है, राइट। और मैं वही हमेशा हाईलाइट करने की कोशिश करता हूं, राइट। तो गवर्नमेंट क्या कह रही है? कह रही है कि राज अग्रवाल आप दारू बनाने वाली कंपनी हो। मैंने कहा हाँ। कहीं जितने दारू के ठेके वाले तुमसे दारू खरीदते हैं वो दारू बेचेंगे कमाएंगे, लेकिन ये सब माफिया लोग हैं, ठीक है, दारू बेचेंगे कमाएंगे लेकिन इनकम टैक्स देंगे नहीं। तो हमसे कह रही है राज अग्रवाल जब तुम उनको दारू बेचोगे तो जो अमाउंट हुआ उस पर एक टैक्स कलेक्ट कर लो, tcs कलेक्ट कर लो और हमें दे दो। I hope you have got the point. चलिए आइए और बात करते हैं। जैसे आप रेलवे स्टेशन जाते हैं, आप अपनी पार्किंग करते हैं, राइट। तो पता है जब पार्किंग करते हैं तो आप कुछ पैसा देते हैं पार्किंग का, 20 रुपए, 50 रुपए, व्हाटएवर। ये पैसा किसके पास जाता है? अगर आप सोच रहे हैं रेलवे के पास जाता है तो ऐसा नहीं है। रेलवे क्या करती है, टेंडर निकालती है और एक बार में 2 साल 3 साल का पार्किंग जो होता है वो किसी को बेच देती है।
मतलब टेंडर इनवाइट करती है रेलवे, कहती है कि हमारे यहाँ जो पार्किंग की स्पेस है ये कौन लेगा दो साल के लिए, ठीक है, जो हाईएस्ट अमाउंट बिड करेगा कि हम इतने रुपए में लेने को तैयार हैं दो साल के लिए पार्किंग, तो उस बिजनेसमैन को पार्किंग दे दी जाती है। अब वो क्या करता है, अपने आदमी लगाता है और पार्किंग का पैसा कलेक्ट करता है। अब मान लीजिए किसी ने रेलवे से पार्किंग का टेंडर उसको मिल गया, मान लेते हैं पांच करोड़ रुपए में। अब वो गाड़ी जितनी भी आएगी उससे पार्किंग बीस रुपए चालीस रुपए कलेक्ट करेगा, तो जो दो साल में कलेक्ट करेगा, मान लीजिए उसने कलेक्ट कर लिया बीस करोड़ रुपए, तो उसका प्रॉफिट हो गया दो साल में कितना, पंद्रह करोड़ रुपए, क्योंकि पांच करोड़ रुपए में टेंडर मिला था उसको रेलवे से। ये जो पार्किंग वगैरह का भी काम है, पता ही है ज्यादातर केसेस में क्या होता है, नॉर्मल बिजनेसमैन नहीं लेते, हम आप जैसे लोग जाके रेलवे की पार्किंग का टेंडर नहीं भरते। अगेन ये काम प्राय पाया गया है कि ये सब काम कौन करता है, माफियाज करते हैं, राइट। तो गवर्नमेंट ने कहा रेलवे को कि आप एक काम करिए, जब रेलवे का टेंडर आप भरवाएंगे तो जो सामने वाला अमाउंट कोट करेगा, जो विन करेगा, उससे आप जब पैसा लेंगे तो एक एडिशनल अमाउंट ले लीजिए TCS और वो जमा कर दीजिए। ध्यान दे रहे, ये सब केस में कोई भी इनकम नहीं दे रहा है सामने वाले को, इनकम कमाने का जरिया दे दिया। रेलवे ने जिसने पार्किंग खरीदी उसको इनकम कमाने का जरिया दिया और उसके लिए पांच करोड़ रुपया लिया। ये जंगल की जो कटाई का काम होता है ना, ये सब भी टेंडर के जरिए कराया जाता है। टेंडर आप समझते हैं कि नहीं? जब भी गवर्नमेंट किसी भी चीज को, सर्विसेज को, आ, सर्विसेज की को बेचना चाहती है तो क्या करती है, उसकी कीमत लगवाती है, जो सबसे ज्यादा कीमत देता है उसको बेच देती है। और टेंडर खरीदने के समय गवर्नमेंट क्या करती है, टेंडर भरवाती है, कोई भी चीज खरीदना है उसके भी टेंडर भरवाती है, तो जो सबसे कम में देने को तैयार हो जाता है उससे माल खरीद लेती है, ठीक है। तो ये जो जंगल की कटाई वगैरह का काम भी है, ये भी टेंडर के थ्रू ही किया जाता है, राइट। तो इसमें अगेन ये जंगल की कटाई का काम पता है कौन लेते हैं, माफियाज ही लेते हैं in most of the cases. Normal businessman ये काम नहीं करते। तो अगेन यहाँ पे कहा जा रहा है कि जब भी उसका टेंडर भरवाया जाएगा तो जितना पैसा कलेक्ट किया जाएगा। अब ये टेंडर का मतलब क्या होता है कि कोई भी जब इस काम को लेता है तो ऐसे देखता है कि भाई ये पूरा जंगल कितने का है, उसकी कीमत लगाओ, ठीक है, और फिर लकड़ी काट के जो उसको की कटाई करेगा वही लकड़ी को पूरा बेचेगा, राइट। तो वो देखता है कि भाई हमें लकड़ी का ए, जितना हम काटेंगे बेच के हमको मान लो दस करोड़ रुपए आ जाएगा, तो टेंडर भरेगा कि हम तीन करोड़ में जंगल लेने को तैयार हैं, ठीक है। तो भाई बस उसका काम ये होगा कि काट के आप बेच लीजिए, जंगल खाली कर दीजिए।
राइट। तो वो देखता है कि अच्छा हाँ इतनी कमाई है, तो अकॉर्डिंगली वो सब टेंडर भरते हैं। तो इस तरीके से और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जहाँ पे आप देखेंगे कि गवर्नमेंट को लगता है कि यहाँ पे इन बिजनेसेस से टैक्सेस आने में थोड़ी सी मुसीबत हो सकती है, तो गवर्नमेंट tcs लेती है। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि सामने वाले को इनकम टैक्स रिटर्न नहीं भरना, उसका टैक्स तो जमा हो गया, नहीं, अरे बिल्कुल tds और tcs एक ही जैसे है। जो सामने वाला है वो अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेगा, उसमें से जो भी उसका tds कटा है या जो उसने tcs पे कर रखा है वो एडजस्ट करेगा और बैलेंस टैक्स पे करेगा। लेकिन अनुमान इसका मतलब क्या है, गवर्नमेंट क्यों ये सब कर रही है? गवर्नमेंट चाहती है कि भाई पहले से ही मेरे पास कुछ टैक्स आ जाए ताकि मेरे पास पैसा तो है और मुझे इंफॉर्मेशन भी मिल जाए। देखिए tds और tcs से एक बहुत बड़ी चीज ये होती है कि गवर्नमेंट के पास इंफॉर्मेशन भी आ जाती है कि किसके पास कौन सी इनकम का सोर्स गया है, राइट। तो अच्छा, अब एक अगली बात करते हैं। अभी मैंने आपसे कहा था ना कि मैं आपका tds काट लूंगा और काट के क्या करूंगा, आपको बैलेंस पैसा दूंगा और tds की रसीद दे दूंगा। आज की तारीख में tds जो है वो पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉनिक हो चुका है। जैसे मेरा कोई tds काटता है तो मुझे उसकी रसीद दे चाहे ना दे, मैं तो कभी मांगने भी नहीं जाता। हालांकि हम आम बोलचाल की भाषा में रसीद कह रहे हैं, tds का सर्टिफिकेट कहा जाता है उसे। अगर कोई मेरा tds काटा है तो वो पता है हमें क्या देगा, tds सर्टिफिकेट इशू करेगा, राइट। बट मैं कभी आज तक किसी से भी tds सर्टिफिकेट नहीं मांगता। क्यों नहीं मांगता? क्योंकि अगर कोई मेरा tds काट के जमा कर देगा तो मेरे ट्रेसेस में, T R A C E S, traces में मुझे दिखाई देता है, ये दिखाई देता है कि इतना tds मेरा किसी ने जमा कर दिया है, राइट। और जब मैं अपनी इनकम टैक्स रिटर्न भरता हूं तो ट्रेसेस से डाटा को इंपोर्ट कर लेता हूं, क्लेम कर लेता हूं, काम हो जाता है। तो वो जमा हुआ है कि नहीं वो तो इनकम टैक्स की वेबसाइट पे मुझे खुद ही रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो मैं किसी से सर्टिफिकेट नहीं मांगता कि भाई तुमने टैक्स जमा किया है तो मुझे उसकी रसीद दो भाई, नहीं, मैं खुद ही ऑनलाइन चेक कर लूंगा कि मेरा टैक्स जमा हुआ है कि नहीं, सामने वाले ने काटा तो जमा किया कि नहीं, राइट। ये जो tds की रिटर्न होती है, सामने वाला tds की रिटर्न जब सबमिट करता है अपनी, तो वो डाटा मुझे रिफ्लेक्ट करता है और क्वार्टरली बेसिस पे ये सबमिट होता है। जैसे कि अप्रैल मई जून का जुलाई में सबमिट होता है, ठीक है। तो जैसे ही वो सामने वाला जिसने मेरी tds काटी है, अगर अप्रैल का वो काटा होगा तो अप्रैल मई जून का सीधे जुलाई में वो सबमिट करेगा। तो जब वो जुलाई में सबमिट करेगा ना, तब मुझे डाटा दिखाई देगा, तब मेरा दिखाई देगा कि हाँ उसने, जिसने मेरा tds काटा था उसने जमा कर दिया है, राइट। ये नहीं कि आज उसने काटा अप्रैल में tds तो आप ढूंढना शुरू कर दिए कि भाई मेरा जमा हो गया कि नहीं, अपने ऑनलाइन जाके ट्रेसेस में चेक कर रहे हो, नहीं, अभी नहीं दिखेगा। कब दिखेगा? जब वो रिटर्न जमा करेगा, और रिटर्न क्वार्टरली जमा होती है, तो यानी अप्रैल मई जून की आपको जुलाई में दिखाई देगी, जुलाई अगस्त सितंबर की आपको अक्टूबर में दिखाई देगी। जब वो सामने वाला रिटर्न सबमिट करेगा तब आपको भी दिखाई देगी। tds जमा तो वो अगले महीने की 7 तारीख को कर देता है, या पीजीबीपी में भी पढ़े हैं कि tds जमा करने की तारीख होती है जिस महीने में कटा उसके अगले महीने की 7 तारीख।
लेकिन उस समय सिर्फ TDS जमा होता है। जिसने मेरा TDS काटा है ना, उसने सरकार को उतना पैसा जमा कर दिया जितना उसने TDS काटा। सरकार को यह बताया नहीं कि मैंने राज अग्रवाल का TDS काटा, ये नहीं बताया। वो कब बताता है? तीन महीने में एक बार बताता है कि ये देखो मैंने इतना TDS जमा किया है, जिसमें से किसका किसका काटे थे, ये लो पूरी डिटेल, ये रहा नाम उसका, ये रहा पैन नंबर, किस बात की पेमेंट किए थे और कितना पेमेंट किए थे, फिर कितना TDS काटे। मतलब वो ऐसे बताएगा, Raj Agarwal, PAN number so and so, professional services की पेमेंट की गई, अमाउंट था एक लाख रुपया, TDS उसमें था दस हजार रुपया। इतनी इंफॉर्मेशन दी जाती है जब वो TDS रिटर्न सबमिट करता है। लेकिन ये TDS रिटर्न कब सबमिट करता है? वो क्वार्टरली बेसिस पे सबमिट करता है। आई होप आपको मोटा मोटा TDS और TCS का आइडिया लग गया। ठीक है, क्या है TDS? जब हम किसी को इनकम देंगे तो उसका टैक्स काट के सरकार को जमा कर देंगे। TCS क्या है? जब हम किसी को इनकम कमाने का जरिया देंगे तो उससे पैसा लेंगे, और जब लेंगे तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैसा लेंगे, वही होता है TCS, और वो सरकार को जमा कर देंगे। क्लियर? आइए देखते हैं TDS एंड TCS. अच्छा, इंडिया में TDS कहते हैं, लेकिन विदेशों में खास करके वेस्टर्न कंट्रीज में इसको बोला जाता है विदहोल्डिंग टैक्स। ये मैं क्यों बता दिया? क्योंकि बड़े सारे बच्चे हमारे तो क्या करेंगे, विदेश में काम करेंगे, ठीक है, और जब विदेश में काम करेंगे तो उनका TDS नहीं कटेगा, जो उनको तनख्वाह मिलेगी उसमें से क्या कटेगा, विदहोल्डिंग टैक्स। तो आपको पता रहे कि भाई ये वही है जो TDS आप अपने देश में पढ़े थे, तो आप कंफ्यूज ना हो जाएं, इसलिए बता रहे हैं आपको विदहोल्डिंग टैक्स इसे बोलते हैं। हालांकि ये नाम इतना पॉपुलर है विदहोल्डिंग टैक्स क्योंकि मेजॉरिटी कंट्रीज में विदहोल्डिंग टैक्स ही बोला जाता है, TDS नहीं बोला जाता। तो मुझे ये डाउट होता है कि कहीं एग्जाम में भी ये वर्ड यूज ना कर लें, इसलिए आप बच्चों को बताते हैं, ठीक है। हालांकि हमारे देश में TDS ही बोलते हैं, लेकिन सिंस विदहोल्डिंग टैक्स ये नाम इतना पॉपुलर है, मेजॉरिटी कंट्रीज में यही वर्ड यूज होता है, तो इट इज क्वाइट पॉसिबल कि ये वर्ड आपको आपके पेपर में देखने को मिल जाए, और नहीं तो आ, कहीं आप न्यूज वगैरह सुन रहे हैं तो उसमें आपको सुनने को तो मिल ही सकता है। ठीक है, कहां पे चेक होता है? अगर कोई मेरा TDS काट के जमा किया है तो हम कहां पे चेक करेंगे? हम चेक करते हैं उसे ट्रेसेस में। क्लियर है? चलिए देखिए, point of time when TDS has to be deducted, TDS कब डिडक्ट करना है, time of deduction of TDS. Majorly ज्यादातर केसेस में at the time of, at the accrual of payment whichever is earlier, accrual और payment whichever is earlier.
इसका मतलब क्या है, जैसे कब मैं TDS काटूंगा, मैं रेंट ड्यू कराता हूं महीने की आखिरी तारीख को, जैसे 31 जनवरी 2024 मैं एंट्री करता हूं rent account debit to rent payable, ठीक है, और इसी रेंट को पे कब कर देता हूं, अगले महीने की 5 तारीख को, 5 फरवरी 24 को मैं एंट्री करता हूं rent payable debit to bank, ठीक है। अमाउंट कितना है, मान लेते हैं 50,000 रुपीज़ का, और रेट ऑफ TDS मान लीजिए 10% का है। तो TDS किस दिन काटना है, 31/1/24 को एक्रूअल हुआ है और 5/2/24 को पेमेंट हुई है। कब काटना है, कब काटना है, एक्रूअल और पेमेंट which ever is earlier. तो आपको 31 जनवरी को ही TDS काटना होगा। तो आप एंट्री करेंगे रेंट अकाउंट डेबिट 50,000 to rent payable to TDS payable, ठीक है। मान लीजिए 10% TDS का रेट है तो ये 45,000 रुपये हो जाएगा और 5,000 रुपये आपका TDS पेबल हो जाएगा। फिर आप बैंक से जो पेमेंट करेंगे 5/2 को, वो कितनी होगी, 45,000 रुपये। ये जानबूझ के मैंने एंट्री काट काट के लिखी है ताकि आपको पता रहे कि TDS पेबल कहाँ इंसर्ट हुआ, ठीक है। दूसरा, मान लीजिए आप रेंट पे करते हो, rent assuming rent is paid in advance on 5th of each month, rent advance में पे हो रहा है on 5th of each month, इसका मतलब है कि महीना पूरा होने के बाद नहीं, पहले ही पे हो जा रहा है। मतलब फरवरी का रेंट फरवरी में ही पे हो जा रहा है 5 तारीख को। अभी हम क्या देख रहे थे, जनवरी का रेंट फरवरी में पे हो रहा है। अब क्या बता रहे हैं कि जनवरी का जनवरी में की 5 तारीख को, फरवरी का फरवरी की 5 तारीख को, तो पहले पेमेंट हो जा रही है। तो देखिए 5/1/24 को, ठीक है, हमने एंट्री की advance rent debit to bank, और 31 तारीख को हमने एंट्री कर दी rent debit to advance rent. यही हुआ। अब आपको ये रही पेमेंट की एंट्री और ये है एक्रूअल की एंट्री। किस दिन TDS की एंट्री मारनी होगी, पेमेंट और एक्रूअल विच एवर इज अर्लियर। तो पेमेंट ही पहले हो रहा है, यहीं पे आएगा टू TDS पेबल, यानी आपकी एंट्री होगी इस तरीके से पचास हज़ार रुपये एडवांस रेंट बैंक, पैंतालीस हज़ार रुपये TDS पेबल, पाँच हज़ार रुपया। ठीक है, अब now rent debit to advance rent, ये कितना हो गया, rent debit to advance rent कितना देना होगा, आ, कितना खर्चा चार्ज करेंगे, पचास हज़ार। ठीक है, ये तो हो गया एक तरीका कि अक्रूअल और पेमेंट विच एवर इज अर्लियर। अब कुछ केसेस ऐसे होते हैं TDS is deducted at the time of payment. कुछ खर्चे ऐसे हैं जिसमें पेमेंट के समय TDS कटेगी, मतलब आपने एंट्री अक्रूअल एंट्री पहले हो रही है मान लीजिए, ठीक है, इकतीस एक चौबीस, ठीक है, कोई एक एक्सपेंस है, एक्सपेंस का नाम भी नहीं बता पाएंगे हम आपको, expense debit to expense payable, और फिर पाँच फरवरी दो हज़ार चौबीस को आपने ये एक्सपेंस पे कर दिया, तो expense payable debit to bank. Normally accrual और पेमेंट विच एवर इज अर्लियर पे हो रहा था, अक्रूअल और पेमेंट विच एवर इज अर्लियर पे हो रहा था, लेकिन कुछ खर्चे ऐसे हैं आपको बताया जाएगा कि कौन कौन से ऐसे खर्चे हैं जहां पे पेमेंट पे ही TDS काटना है, आपको ये नहीं देखना क्या पहले हुआ है, पेमेंट पे ही TDS कटेगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर वो खर्चा ऐसा है जो पेमेंट पे TDS कटता है तो आपको पूरे TDS को ना दो कैटेगरी में डिवाइड करके बताया जाएगा। एक कैटेगरी वो है जहां पे TDS पेमेंट पे कटेगा, एक कैटेगरी वो है जहां पे TDS एक्रूअल और पेमेंट विच एवर इज अर्लियर पे कटेगा। ठीक है, तो यहाँ पे पेमेंट पे TDS कटेगा तो expense payable debit to bank to TDS payable, ये हो जाएगा। जैसे मान लीजिए पचास हजार रुपये का खर्चा है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, एक्सपेंस पेबल पचास हजार रुपया, लेकिन देंगे कितना, पैंतालीस हजार रुपया, और पाँच हजार रुपया TDS पेबल में चला जाएगा। आ रहा है कि नहीं समझ में सब? कुछ नहीं, एंट्री अगर नहीं भी समझ में आ रही है तो मोटा मोटी बात समझिए कि there are certain expenditure on which TDS is deducted at the time of accrual of payment whichever is earlier, and there are some expenses, ठीक है, मेरे लिए तो एक्सपेंस होगा ना, जो TDS काटता है उसके लिए खर्चा होता है, पाने वाले के लिए इनकम होता है। ठीक है, जो पेमेंट करता है, जो किराया दे रहा है उसके लिए खर्चा है, और TDS कौन काट रहा है, जिसके लिए खर्चा है। ठीक है, कट किसका रहा है, जिसके लिए इनकम है, कट उसका रहा है TDS जिसके लिए इनकम है, राइट। तो अगर कुछ खर्चे ऐसे हैं जिसका TDS पेमेंट के समय ही कटेगा।
At the time of payment in the following cases tax is deductible at the time of payment. कुछ खर्चे ऐसे जिसका पेमेंट के समय TDS कटता है, जैसे सैलरी 192 लिखा हुआ है, तो मैं आपको बता दूं, एक जगह लिख देता हूं आपके लिए, सेक्शन 192, ठीक है, 192A, 194, 194B, 194BA, 194BB, 194DA, 194LA, 194N, 194R। बस इतना सही नहीं है, ढेर सारे सेक्शन है जिसमें TDS पेमेंट के समय कटता है। आ, लेकिन सच पूछिए तो जो पहले लिखा हुआ था वो हाईलाइटेड मैटर ही था। मैं आपको बताऊं कहां कहां TDS कट रहा है at the time of payment. एक तो आपको बस याद कर लेना है, रट लेना है, सेक्शन 192 है सैलरी का TDS, ठीक है। सैलरी में, सैलरी में at the time of payment करता है TDS. सैलरी में कब करता है TDS? At the time of payment. लेकिन बाकी जितने भी आप सेक्शन देखेंगे ना, तो वहां पे आप कहेंगे कि भाई पेमेंट पे ही काट ही सकते हैं, एक्रूअल जैसी कोई चीज होती नहीं है। बहुत सारे केसेस में आपको ऐसा लगेगा कि अरे यार इसमें तो एक्रूअल जैसा कुछ है ही नहीं, सीधे पे ही हो जाता है। जैसे लॉटरी, अब लॉटरी की इनकम आपकी एक्रू थोड़ी ना होती है, सीधे पे हो जाती है, खुली पे हो गई, राइट, सीधे सीधे इनाम ही मिल गया ना। कौन बनेगा करोड़पति में इनकम एक्रू थोड़ी ना होती है कि पहले इनकम एक्रू होगी फिर आपको पे होगी, नहीं। अरे सीधे कौन बनेगा करोड़पति में खेलते हो, देखिए आपका इधर आंसर सही आता है और उधर अमिताभ बच्चन चेक पकड़ा देते हैं आपको, राइट। तो बाकी जगह ना बहुत याद करने की जरूरत नहीं है। भले मैंने इतना सेक्शन लिख दिया हो तो आपको लगेगा अरे बैठ के याद करना पड़ेगा कि यहां यहां पेमेंट पे होता है। अभी आप चिंता मत करिए, जब हम ये सेक्शन पढ़ा देंगे तो दोबारा इस पे आइएगा और आप देखेंगे कि याद करने जैसी कुछ है ही नहीं चीज, क्योंकि जिन जिन सेक्शन पे सर ने कहा है कि पेमेंट के समय TDS करता है, वहां पे पेमेंट ही सीधे हो ही जाता है। बस सर ने भी कहा था एक चीज याद कर लो, सैलरी, सैलरी मैंने याद कर लिया है, राइट। दूसरा है at the time of payment और at the time of giving credit, at the time of payment और at the time of giving credit, मतलब making credit entry in the books of account, मतलब एक्रूअल, ऐसे समझ लीजिए, to the recipient in the books of the payer whichever is earlier. And majority of the cases में क्या होता है, यही होता है। तो बाय डिफॉल्ट हम कहेंगे तो हमेशा यही कहेंगे कि एक्रूअल और पेमेंट विचेवर इज अर्लियर पे TDS करता है, लेकिन कुछ छोटे कुछ सिनेरियोज है जहां पे पेमेंट पे ही TDS काटा जाता है।
तो ये तो बात हो गई कि TDS कब कटता है। अब अगली बात करनी है TDS कौन काटता है। TDS कौन काटता है? तो जनरली TDS किससे कटवा रही है गवर्नमेंट? गवर्नमेंट कटवा रही है TDS बिजनेसमैन से। ठीक है, कह रही है कि जो लोग बिजनेस करते हैं वही दुनिया भर की पेमेंट मारते हैं, अपने यहाँ ढेर सारे लोगों को सैलरी बांटते हैं, किराए का पेमेंट करते हैं, ब्याज की पेमेंट करते हैं अगर लोन वगैरह लिए हैं, न जाने क्या क्या चीज़ की वो पेमेंट करते हैं। जो पाने वाले के लिए इनकम होती है रॉयल्टी की पेमेंट कर डालते हैं। तो जो भी वो पेमेंट करते हैं सामने वाले के लिए इनकम है तो वो TDS काट लेगा। लेकिन अगर सरकार सिर्फ इतनी सी बात कर दे तो बात बहुत फंस जाएगी, इसलिए क्योंकि बिजनेस करने वाले तो पान की दुकान वाले भी हैं, ठेला चलाने वाला भी है, तो क्या आपको लगता है कि वो जो पेमेंट करता है उस पर TDS काट सकता है सबका? अरे पान वाला भी डिजिटल मार्केटिंग करा रहा होगा, ठीक है, प्रोफेशनल सर्विसेज की फी दे रहा है, ठीक है। अब बताइए क्या वो TDS काट लेगा? अगर उसका बड़ा टर्नओवर है, बड़ा बिजनेसमैन है तो, राइट। तो गवर्नमेंट भी अब यहीं पे कह रही है सभी बिजनेसमैन को नहीं करना है TDS काटने का काम, अगर आपका टर्नओवर एक स्पेसिफाइड लिमिट से ज्यादा है तो ही आपको TDS काटने को हम कहेंगे। आइए देखते हैं। The person responsible for making payment, हालांकि TDS काटेगा कौन, ये तो बात सही है कि जिसको पेमेंट, जो पेमेंट कर रहा है। The person responsible for making payment of passing book entry shall deduct tax at source under the aforesaid section whether the payment is for business or personal purposes. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट, धीरे से बोल दिया। Whether the payment is for business or personal purposes. देखिए सरकार आपको ये बताएगी कि कौन TDS काटेगा। अगर आप TDS काटोगे, अगर आपको TDS काटना है तो आपको पर्सनल खर्चे, बिजनेस खर्चे दोनों पे ही काटने पड़ेंगे। फिर से समझते हैं इस बात को। जैसे सरकार ने अगर कहा राज अग्रवाल आपके टर्नओवर के बेसिस पे आपको TDS काटना है, ठीक है, तो मुझे अपने सारी पेमेंट जो पाने वाले के लिए इनकम है उस पे TDS काटना है, मेरे सारे खर्चे जो पाने वाले के लिए इनकम है उस पे TDS काटना है, चाहे वो खर्चा बिजनेस का है चाहे नहीं है, चाहे वो खर्चा बिजनेस का है या पर्सनल है। एग्जाम्पल, सरकार ने बोला राज अग्रवाल आपकी टर्नओवर के बेसिस पे आपको TDS काटना है, मैं किराए की पेमेंट कर रहा हूं ऑफिस का TDS काटूंगा, मैं किराए की पेमेंट कर रहा हूं घर का अपनी जिसमें रहता हूं TDS काटूंगा। फिर से सुनिए, सरकार ने कहा राज अग्रवाल टर्नओवर के बेसिस पे आपको TDS नहीं काटना है, तो बड़ी अच्छी बात है, फिर तो नहीं काटना है, बात खत्म। लेकिन अगर काटना है तो किस पे काटेंगे? बिजनेस खर्चे पे भी और पर्सनल खर्चे पे भी। मैंने एक वकील साहब को अपने बिजनेस का केस लड़ने के लिए पैसा दिया, TDS काटेंगे, प्रोफेशनल फी पेमेंट कर रहे हैं, TDS काटेंगे, पाने वाले के लिए इनकम है। मेरे ऊपर एक मर्डर का केस चल रहा है, मैंने उसके लिए भी एक वकील को हायर किया, उसको फीस दी, TDS उसका भी काटेंगे। ध्यान दीजिएगा, मर्डर का केस मेरा पर्सनल खर्चा है, ठीक है, ये बिजनेस से रिलेटेड थोड़ी ना है। Are you getting my point? तो अगर मुझे TDS काटना है तब तो मुझे सारा ही काटना पड़ेगा, और नहीं काटना है तो फिर कोई बात नहीं। I hope ये सब क्लियर है। हाउएवर इफ, हाउएवर इफ में बताएगा कि इनको TDS नहीं काटना है, ठीक है, कहेगा हाउएवर इफ इनको TDS नहीं काटना है, लेकिन जहां जहां बोलेगा TDS नहीं काटना है वहां पे इंडिविजुअल या एचयूएफ की ही बात करेगा। इसका मतलब यह है कि फर्म, कंपनी, बाकी जितने भी पर्सन हैं, बाकी जितने भी पर्सन हैं other than individual HUF, other than individual oblique HUF, इनको तो इररिस्पेक्टिव ऑफ टर्नओवर TDS काटना है, इररिस्पेक्टिव ऑफ टर्नओवर TDS काटना है। अब ऐसा क्यों? देखिए, एक्चुअली गवर्नमेंट ना TDS को एक कंप्लायंस बर्डन की तरह समझ रही है कि जब जब पेमेंट करना है तो TDS काटना है, काट के जमा करना है, इसमें कंप्लायंस वाली ज्यादा दिक्कत है यार, इतना हो नहीं पाता है, बात यह है। लेकिन फर्म एंड कंपनी को गवर्नमेंट कह रही है कि करना है, क्यों? क्योंकि फर्म और कंपनी तो वैसे ही इतने सारे लफड़े झेल रही है। अगर कोई पार्टनरशिप फर्म बनाया है, कंपनी बनाया है, तो पता है बहुत सारी कंप्लायंस वो ऑलरेडी कर रहा है। कंपनी बनाना मजाक थोड़ी ना है, दुनिया भर की कंप्लायंस करनी पड़ती है। कंपनी का रजिस्ट्रेशन से लेके ही आफत शुरू हो जाती है। एमओए बनाओ, एओए बनाओ, article of association, memorandum of association, ये इंफॉर्मेशन रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को भेजो, वो इंफॉर्मेशन भेजो, दुनिया भर की आफत कर पहले ही रहती है। तो गवर्नमेंट का मानना है कि तुम इतनी लफड़े तो पहले ही झेल रहे हो, तो फिर पेमेंट पे TDS काटने का भी लफड़ा झेल ही लो। ये जो इंडिविजुअल एचयूएफ होते हैं, ये सब जो उसमें से छोटे व्यापारी हैं, ठीक है, उनको हम लोग इसमें से बाहर करते हैं। TDS वीडीएस नहीं काटना होगा, वो किसी को भी इनकम दे रहे हैं तो दे दे, कोई टेंशन नहीं है। किन के लिए कह रहा है कि छोड़ देंगे, TDS काटने की जरूरत नहीं है। Payer is an individual HUF carrying on business whose turnover is up to 1 crore. कह रहा है अगर आप इंडिविजुअल एचयूएफ हो और आपका टर्नओवर 1 करोड़ तक का है, या फिर 50 लाख रुपए तक का टर्नओवर है अगर आप प्रोफेशन में हो, in the immediately preceding financial year, TDS need not be deducted. अगर पिछले फाइनेंशियल ईयर में, करंट फाइनेंशियल ईयर, जैसे कि करंट फाइनेंशियल ईयर है आपका 23-24, तो 23-24 में TDS काटना है कि नहीं, ये बात डिपेंड करती है कि 22-23 में आपका टर्नओवर कितना था। अगर 22-23 में मेरा टर्नओवर 1 करोड़ रुपए के नीचे था अप टू एक करोड़ भी था, अप टू एक करोड़ बोलते हैं, एक करोड़ के नीचे नहीं, अप टू एक करोड़ रुपए था, एक करोड़ रुपए तक था, तो तेईस चौबीस में मुझे TDS काटने की जरूरत नहीं है। अगर बाईस तेईस में मेरा टर्नओवर एक करोड़ रुपए से ज्यादा था तो तेईस चौबीस में मुझे TDS काटने की आवश्यकता है। ये बात हमेशा चेंज होती रहती है। मान लीजिए अगेन तेईस चौबीस में आपका टर्नओवर कम हो गया एक करोड़ रुपए से, तो चौबीस पच्चीस में आपको TDS काटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, राइट। हमेशा प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर देखना है। प्रोफेशन के केस में ये लिमिट पचास लाख रुपए की है, बिजनेस के केस में एक करोड़ रुपए की है। तो TDS नहीं काटना है except under these three section. ये तीन सेक्शन रट लीजिए। इस तीन सेक्शन के लिए कोई भी कोई भी लूज हैंड नहीं है। इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट कहती है इन तीन सेक्शन में तो आपको TDS काटना ही पड़ेगा। गवर्नमेंट जरा भी हाथ ढीले नहीं कर रही है यहाँ पे, यहाँ पे सबके ऊपर कस रही है ये बात कि भाई इस तीन सेक्शन का तो TDS सभी को काटना पड़ेगा, चाहे आपका टर्नओवर कितना है, इन सब बात से मतलब नहीं है। अब आप कहेंगे कि सर ऐसा क्यों कर रही है सरकार, क्या पान वाले को, ठेले वाले को इस सेक्शन में सबको TDS काटना है? बेटा जब आप ये तीन सेक्शन पढ़ेंगे ना तो आप समझ जाएंगे कि इन तीन सेक्शन में जो पेमेंट कर रहा है वो बड़ा आदमी होगा। एक्चुअली इस सेक्शन में ऐसी पेमेंट है ही नहीं जो एक छोटा आदमी कर सकता है। यानी जो आदमी ऐसी पेमेंट कर सकता है ना, वो ये सब नौटंकी भी झेल सकता है, TDS काटो जमा करो। देखिए TDS काटना जमा करना ये एक आफती काम है, ठीक है, इसमें एक आफत है, राइट। इसलिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, छोटे व्यापारी को हटा रही है। लेकिन फर्म कंपनी इनको क्यों नहीं हटा रही है? इनको कह रही है तुम लोग यार पहले ही तरह झेलते हो नौटंकी, थोड़ा सा और झेल लो, तुम लोग को तो आदत है ना। इंडिविजुअल एचयूएफ इन सबको आदत नहीं है काम इतना नौटंकी झेलने की। तो जो एक करोड़ से ज़्यादा टर्नओवर किया है पिछले साल और प्रोफेशन में पचास लाख से ज़्यादा किया है, बस वो TDS काटेगा, बाकी लोग TDS नहीं काटेंगे, ठीक है। आगे देखिए, Payer is an individual HUF and the payment and credit is of professional fee for personal purposes of the payer. मैंने आपको बताया था कि अगर मुझे TDS काटना है तो मुझे पर्सनल पेमेंट हो या फिर बिजनेस की पेमेंट हो, TDS काटना ही पड़ेगा। लेकिन एक पर्सनल पेमेंट ऐसी होती है जिसपे TDS नहीं काटना होता है, professional fee for personal purpose. Personal purpose का किराया देना है, पर्सनल पर्पस का ब्याज देना है, सब पे TDS काटना है, लेकिन पर्सनल पर्पस की प्रोफेशनल फी पे TDS नहीं काटना है। अब आइए अपना एग्जाम्पल लेते हैं हम वापस से, जो मैंने वकील साहब वाला लिया था।
ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। सरकार ने मुझे कहा टर्नओवर के बेसिस पे, मेरा टर्नओवर बिजनेस का एक, एक करोड़ रुपए से ज्यादा है, भाई मैं वैसे तो मैं प्रोफेशन में हूं, मेरा टर्नओवर 50 लाख से ज्यादा है, व्हाटएवर, मेरा टर्नओवर लिमिट से ज्यादा है, मुझे TDS काटना है, मुझे TDS काटना है, राइट। तो मेरे ऑफिस के किराए पे भी मैं TDS काटूंगा, मेरे घर के किराए पे भी मैं TDS काटूंगा। मेरे ऑफिस के लिए वकील साहब कोई केस कर लड़ रहे हैं उसके लिए जो पेमेंट करूंगा TDS काटूंगा, लेकिन मेरे पर्सनल पर्पस के लिए कोई वकील साहब केस लड़ रहे हैं, प्रोफेशनल फी की पेमेंट है, उसका TDS नहीं काटूंगा। जो मर्डर वाला केस था मेरा, उसके लिए एक वकील साहब लगे हुए थे, उनको जो फीस देंगे उस पर TDS नहीं काटेंगा। सिर्फ एक ही पर्सनल पेमेंट है प्रोफेशनल फी की जिसकी TDS नहीं काटनी है, बाकी सारी पेमेंट पे TDS काटनी है, चाहे पर्सनल हो चाहे बिजनेस की हो। एक पर्सनल खर्चे पे TDS नहीं काटना है, professional fee for personal purpose, याद रहेगा। लेकिन फिर से वही बात आपको याद दिलाएंगे कि भूलिएगा नहीं ऊपर क्या पढ़े थे कि इस तीन सेक्शन का तो TDS सारे ही काटते हैं, राइट। एक्चुअली में इसमें 194 एम में प्रोफेशनल फी भी कवर होती है, प्रोफेशनल फी भी कवर होती है, तो भूलिएगा नहीं, इसका TDS तो सारे ही काटते हैं। फिर ये मत कह दीजिएगा सर इसका TDS तो आपने मना किया है काटने को। फिर से बोलता हूं, अगर मुझे TDS काटना ही नहीं है, मेरा टर्नओवर ज्यादा है ही नहीं है, TDS काटना ही है, बात ही खत्म। मेरा टर्नओवर स्पेसिफाइड लिमिट जो दी गई है उससे ज्यादा है तो मुझे TDS काटना है, चाहे बिजनेस की पेमेंट है चाहे पर्सनल पेमेंट है। एक पर्सनल पेमेंट पे TDS नहीं काटना है, प्रोफेशनल फी, प्रोफेशनल फी मतलब सामने वाला प्रोफेशनल है, हम उसको एक फी दे रहे हैं, लेकिन वो मेरा पर्सनल पर्पस है, उस पर TDS हमको नहीं काटना है। सबको बात समझ में आ रही है ना? लेकिन मैंने बताया कि देखो भाई, मैंने बता दिया आप सबको कि 194 आईए, आईबी और एम का TDS तो सबको काटना है। आपकी नॉलेज के लिए अभी बता दूं, 194 एम में भी एक प्रोफेशनल फी की बात कही गई है, तो क्या इसका TDS काटना होगा? हाँ, इसका TDS तो सभी को काटना है, प्रोफेशनल पर्सनल कोई मतलब इन तीन सेक्शन में तो TDS काटना ही काटना है, ठीक है। तो एक बार हम फिर से लिख दें यहाँ पे, क्योंकि प्रोफेशनल फी की बात हो रही है तो आप भूल ना जाए, need to deduct under section 194 M, इसका तो काटना ही पड़ेगा। नेक्स्ट बात कहता है payee is government TDS is not deductible. अगर पेई देने वाला नहीं पाने वाला, देने वाला कौन है ये तो बता ही दिया, इंडिविजुअल एचयूएफ, इनको TDS नहीं काटना है इन इन सिचुएशन में, बाकी सबको TDS काटना है। कोई भी पेमेंट दे रहा है, कोई भी आप हो सामने वाले को पेमेंट दे रहे हो जो उसके लिए इनकम है, TDS काट लो। लेकिन अगर पेई पाने वाला गवर्नमेंट है तो TDS मत काटना।
गवर्नमेंट आपसे कह रही है कि जब हमको पैसा दोगे तब मेरा TDS मत काट लेना। अरे आप गवर्नमेंट का TDS काट के किसको जमा करोगे? गवर्नमेंट को ही। तो ये क्या मतलब हुआ? आपको गवर्नमेंट को ही पेमेंट करनी थी एक लाख रुपया, आप कहे नहीं एक लाख रुपया नहीं देंगे, दस हजार रुपया TDS काटेंगे, रुको काट के गवर्नमेंट को जमा कर देते, उसकी रसीद गवर्नमेंट को ही दे देते। <laughs> ये क्या नाटक हो रहा है, गवर्नमेंट का ही पैसा काट के गवर्नमेंट को दे दोगे। तो इसलिए यहाँ पे कहा गया है कि अगर पेई गवर्नमेंट है, पाने वाली गवर्नमेंट है, तो TDS काटने की आवश्यकता नहीं होती है, राइट। क्या मैं आपसे कुछ क्वेश्चन करूं जिसमें आपसे पूछूं TDS कटेगा कि नहीं, बस इतना बताओ। TDS काटना है कि नहीं, बस इतना बताओ। चलो पूछता हूं आपसे। Payer, payee, nature of payment, कौन सी पेमेंट है, लास्ट ईयर का टर्नओवर, TDS डिडक्टेबल। अब ये जो हम लोग सारी बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं एक्सेप्ट 194 IA, IB and M। क्यों इसके अलावा बात कर रहे हैं? क्योंकि बेटा इसमें तो TDS हर सिचुएशन में कटेगी। आ गई बात समझ में, इसलिए इसकी बात नहीं कर रहे हैं, ऐसे समझ लेना। इस क्वेश्चन में आईए आईबी, क्योंकि अगर मैं ये बोल दूं आईए आईबी एम का TDS है, तब तो कोई भी सिचुएशन हो TDS कटेगा, फिर क्या हो, तब तो सबका आंसर आएगा डिडक्टेबल, TDS डिडक्टेबल, यस, तब तो सारे का ही आंसर यस हो जाएगा। ठीक है, तो इसके अलावा आपको बात करनी है। चलो बात करो मुझसे। पेयर है इंडिविजुअल, पेई है कंपनी। पेयर मतलब देने वाला, पेई मतलब लेने वाला, देने वाला यह है लेने वाला, ठीक है। नेचर ऑफ पेमेंट है रेंट, बिजनेस का, ठीक है। लास्ट ईयर का टर्नओवर, लास्ट ईयर का टर्नओवर एक्सीडिंग लिमिट, पेयर का, पेयर का लास्ट ईयर का टर्नओवर एक्सीडिंग लिमिट है क्या? यस, जो भी लिमिट दी है एक करोड़ पचास लाख, उस लिमिट से ज्यादा है, हाँ, TDS काटना होगा। एक इंडिविजुअल है, एक कंपनी को पेमेंट कर रहा है किराए का, बिजनेस का किराया, अपने बिजनेस प्रीमाइसेस का किराया दे रहा है, ठीक है, आ, उसका टर्नओवर भी लिमिट से एक्सीड कर रहा था, TDS काटना होगा? जल्दी बताइए। यस, काटना होगा। अब दूसरा केस लेते हैं कि इंडिविजुअल है, कंपनी को पेमेंट कर रहा है रेंट बिजनेस का, टर्नओवर प्रिस्क्राइब लिमिट से ज्यादा नहीं थी, TDS काटना है? नहीं, TDS नहीं काटना है।
तीसरा, एक इंडिविजुअल है, कंपनी को पेमेंट कर रहा है रेंट अपने घर का, मतलब वो जो घर था ना, जो रेजिडेंस था पर्सनल, वो जो रेंट दे रहे हो आप पर्सनल यूज का, मतलब अपने एक रेजिडेंस का जिसमें आप रहते हो, किसको किराया दे रहे हो? कंपनी को दे रहे हो। उस कंपनी, वो कंपनी क्या करती है, वो कंपनी का ही घर है, एक कंपनी का घर है वो, ठीक है, वो कंपनी रेंट आउट कर रखी है। हो सकता है वो कंपनी रेंटिंग ऑफ प्रीमाइसेस में यही उसका धंधा ही हो, ठीक है। तो आपका टर्नओवर एक्सीडिंग प्रिस्क्राइब लिमिट है, क्या आपको TDS काटना पड़ेगा? Answer is yes. तो अगर मेरा प्रिस्क्राइब लिमिट से ज़्यादा टर्नओवर है और मेरे ऊपर TDS काटने की लाइबिलिटी आती है, तो फिर ये थोड़ी ना देखना है बिजनेस का खर्चा है पर्सनल खर्चा है, TDS तो काटना ही पड़ेगा। लेकिन मान लीजिए आप एक इंडिविजुअल हो, आप एक इंडिविजुअल को पेमेंट किसको कर रहे हो, पेई कौन है इस बात से फर्क नहीं पड़ता। देखिए बस गवर्नमेंट में TDS नहीं काटना है, पेई कौन है अदरवाइज इससे फर्क थोड़ी ना पड़ता है। हम सीधे लिख दें इग्नोर, भले हम अंग्रेजी में बता रहे हैं आपको पेई कौन है, लेकिन ये आंसर लिखने के लिए तो इग्नोर ही करना है, इससे मतलब ही नहीं है पेई कौन है। एक्सेप्ट गवर्नमेंट कोई अंतर ही नहीं है, बस गवर्नमेंट अगर जैसे ही हम लिख देंगे पेई में, तब आप क्या करेंगे, लिख देंगे TDS नॉट डिडक्टेबल, ठीक है। आंसर कीजिए यहाँ पे एक इंडिविजुअल एक इंडिविजुअल को पेमेंट कर रहा है किस चीज की, प्रोफेशनल फी की पेमेंट कर रहा है पर्सनल पर्पसेस की, प्रिस्क्राइब लिमिट से ज्यादा टर्नओवर है, TDS काटना है? नो। लेकिन यही अगर हम इंडिविजुअल एक इंडिविजुअल को पे कर रहा है प्रोफेशनल फी बिजनेस का, TDS काटना है? Answer is yes. क्या आप ये बात समझ पाए? रेंट के केस में हम बोल रहे थे चाहे बिजनेस हो पर्सनल हो सब में TDS काटना है। देखिए ये बिजनेस था यहाँ पे रेंट, यहाँ पे पर्सनल था रेंट, ठीक है। टर्नओवर जब भी एक्सीड किया तो मेरे ऊपर दोनों केस में लाइबिलिटी आई TDS काटने की। लेकिन प्रोफेशनल फी के केस में बिजनेस का है तब तो TDS काटना है, लेकिन पर्सनल है तो TDS नहीं काटना है। छठा, मान लीजिए हम एक इंडिविजुअल हैं, पाने वाला गवर्नमेंट है, हम किराए की पेमेंट कर रहे हैं बिजनेस की अपनी, अरे कोई भी पेमेंट कर लो, गवर्नमेंट को अगर पेमेंट करोगे तो TDS नहीं काटना होगा, नो।
ठीक है, अब सतवां देखिए, आप एक कंपनी हो या आप एक इंडिविजुअल को पेमेंट कर रहे हो, रेंट की पेमेंट कर रहे हो, बिजनेस का। अब कंपनी का कोई पर्सनल खर्चा नहीं होता, इतना आपको समझ में आ रहा है। इंडिविजुअल का पर्सनल खर्चा हो सकता है, जैसे मेरा घर हो सकता है, मेरी ऑफिस हो सकती है। Study at home private limited का घर नहीं हो सकता, उसकी ऑफिस ही हो सकती है, ठीक है ना। तो अब इसमें मत बोल देना, कोई बच्चा पूछ ले सर कंपनी में पर्सनल खर्चे का एग्जाम्पल ही नहीं लिए हो, अरे होता ही नहीं है कंपनी का पर्सनल खर्चा, ठीक है। फर्म का पर्सनल खर्चा, इंडिविजुअल का हो सकता है पर्सनल खर्चा, ठीक है ना बेटा। तो कंपनी के इंडिविजुअल को पेमेंट कर रही है, रेंट बिजनेस का टर्नओवर प्रिस्क्राइब लिमिट से ज्यादा है, जल्दी बताइए TDS काटना है कि नहीं काटना है? काटना है। अच्छा, टर्नओवर प्रिस्क्राइब लिमिट से ज्यादा नहीं है, अब बताइए, अब भी TDS काटना है। अगर आपने गलत लिखा तो जल्दी से देखिए, अब भी TDS काटना है। क्यों? क्योंकि पर्सन कंपनी है। सिर्फ इंडिविजुअल एचयूएफ के लिए ये सब था, टर्नओवर कम है तो TDS मत काटो। फर्म कंपनी के लिए थोड़ी ना ये सब है। अगर यही हम क्वेश्चन नंबर 9 इसमें फर्म कर दे, बाकी कहेंगे हम कुछ बताएंगे नहीं, मत बत, मत बताओ। पेयर फर्म है, TDS काटना है, यस, बस बाकी जानने की भी जरूरत नहीं है भाई साहब, इग्नोर करिए सारी बात को। फर्म और कंपनी अगर कोई भी पेमेंट कर रही है which is income in the hands of recipient, they have to deduct TDS. ये बेनिफिट किसको था? इंडिविजुअल एचयूएफ, छोटा टर्नओवर। फर्म कंपनी छोटा टर्नओवर नहीं है ये सब बेनिफिट, ठीक है। तो TDS काटना किसको है ये हमें पता चल गया, कब काटना है ये भी पता चल गया। ये पहला वाला पोर्शन था कब काटना है, ये दूसरा वाला पोर्शन था किसको काटना है। अब तीसरा पोर्शन आ रहा है कितना काटना है, कितना काटना है। तो हर पेमेंट पे अलग-अलग TDS के रेट्स हैं कि इस वाली पेमेंट पे इतना TDS काटना है, इस वाली पेमेंट पे इतना TDS काटना है। आपके एग्जाम में भी प्रैक्टिकली क्वेश्चन यहीं से आते हैं, आपसे पूछता है कितना TDS काटना है, इनफैक्ट कैलकुलेट तक करके दिखाना होता है कि this is the amount of TDS that will be deducted. तो नेक्स्ट क्लास में आपके साथ हम देखेंगे TDS का rate on different payments. Will stop here.